चीन और पाकिस्तान की सहरत पे तयार है सुरक्षा की अभेद दिवार S-400 रूस का ऐसा खतरनाक मिसाइल डिफेंस सिस्टम जिसे पूरी दुनिया थर राती है लेकिन अब यही एर डिफेंस मिसाइल भारतिय सीना की ताकत बन गया है S-400 दुश्मनों के नापाक कॉंसूबों को मिठी में मिलाने की ताकत रखता है हिंदुस्तान की हिम्मत ताकत का नाम बन चुका है S-400 अब चीन भारत पर टेड़ी नजर करने से पहले सौ बार सोचेगा पाकिस्तान के नापाक इरादों का भारत करेगा काम तमार भारतिय वायू सेना ने पाकिस्तान और चीन से लगी सीमाओं पर तीन S-400 वायू रक्षा मिर्साइल स्कौर्डन का परिचालन शुरू करते हैं बाकी बचे दो स्कौर्डन के लिए अंतिम डिलिवरी कारिक्रम पर चर्चा करने के लिए जल्द ही भारत और रूस के अधिकारी मिलने वाले हैं रूस यूकरेन युद्ध की वजह से इनकी डिलिवरी अटक गई थी टीन स्कौर्डन की एक इकाई चीन और पाकिस्तान दोनों पर नज़र रख रही है जबकि एक एक को चीन और पाकिस्तान मोर्चों के लिए रखा गया है इससे सीमाओं पर भारत की मोर्चाबंदी बेहद मजबूत हो गई है ये सिस्टम किसी भी संभावित हवाई हमले का पता पहले ही लगा लेता है S-400 मिसाइल सिस्टम अत्यादुनिक रेडार से लैस है सेटलाइट से कनेक्ट रहने की वज़े से जरूरी सिगनल और जानकारियां तुरंत मिलती है भारत के इस कबच की खुबियां क्या है ये जानने के बाद ना पाकिस्तान और ना ही चीन भारत को आँख दिखाने की जुरत करेगा S-400 एक एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है जो दुश्वन के एरक्राफ्ट को आसमान से गिरा सकता है S-400 को रूस का सबसे एडवांस लॉंग रेंज सर्फिस टू एर मिसाइल डिफेंस सिस्टम माना गया है ये दुश्वन के क्रूज एरक्राफ्ट और बैलिस्टिक मिसाइल्स को मार गिराने में सक्षम है वह इसकी सबसे अच्छी चीज ये है कि एक ही समय में 400 किलोमीटर तक 36 टागेट को एक साथ मार सकती है इसमें चार तरह की मिसाइल्स होती है एक मिसाइल 400 किलोमीटर की रेंज वाली होती है दूसरी 500 किलोमीटर तीसरी 120 और चौथी 40 किलोमीटर की रेंज वाली है S400 का जलवा ये है कि इसके रेडार 100 से 300 टार्गेट ट्रैक कर सकते है ये 600 किलोमीटर तकी रेंज में ट्रैकिंग कर सकता है इसमें लगी मिसाइल्स 30 किलोमीटर उंचाई और 400 किलोमीटर की दूरी में किसी भी टार्गेट को भेद कर सकती है इससे जमीनी ठीकानों को भी निशाना पनाए जा सकता है इसमें 12 लॉंचर होते हैं ये तीन मिसाइल एक साथ दाग सकता है और इसे तैनात करने में सिर्फ पाँच मिनट का समय लगता है S-400 सिस्टम में टागिट की दूरी उसकी स्पीड समेट सभी जरूरी सूचनाएं शामिल होती है इसके बाद कमान कंट्रोल की तरफ से मिसाइल लांच का आदिश दिया जाता है इस अमेरिका के धार्ट सिस्टम से बेहतर माना गया है और इनी खासितों की बदॉलन ये मिसाइल सिस्टम देश का सुरक्षा कवच बना हुआ है चीन और पाकिस्तान के खत्रे को देखते हुए भारति सेना को इस ताकतवर एर डिफेंस सिस्टम की बहुत जरूरत थी येरो रिपोर्ट गुद नीस तोड़े